हेलो प्यारे बच्चों, इस वाले वीडियो में हम लोग Exercise 9.3 का Question Number 10 और आगे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। यहाँ पर हमसे बोल रहा है कि diagonal A C and B D of a trapezium A B C D with A B is parallel to D C, यानी कि जो हमारा ए बी सी एक ट्रेपीजियम है जिसमें ए बी और डी सी जो अपोजिट साइड रहेंगे ये आपस में पैरेलल हैं, तो इसमें जो डायगनल्स बनेंगे ना ए सी और बी डी वो इंटरसेक्ट करेंगे एक दूसरे को ओ पर। तो अपने को प्रूव करना है कि जो ए ओ डी करके ट्रायंगल बनेगा और बी ओ सी करके जो दूसरा ट्रायंगल बनेगा इन दोनों का एरिया इक्वल होगा। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन आइए सॉल्व करें। बाकी अगर आपने प्रीवियस वीडियोस नहीं देखे तो जरूर देख लेना, उनका लिंक आपको ऊपर आई बटन में मिल जाएगा, साथ ही नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। तो देखो यहाँ पर मैंने ट्रेपीजियम बना लिया है जिसका नाम ए बी सी डी है। इसके दो डायगोनल है, एक तो बी डी है और एक ए सी है। ये दोनों को हमसे बोला जा रहा था कि आपस में इंटरसेक्ट कर रहे हैं पॉइंट ओ पर। तो जब यहाँ पर ये इंटर को इंटरसेक्ट मैंने करा दिया तो हमारे पास बहुत सारे ट्रायंगल बन गए। तो हमको ये प्रूव करना है कि जो ए ओ डी है और जो बी ओ डी है, ये वाला और ये ट्रायंगल, इन दोनों का एरिया इक्वल है। तो हम लोग क्या करेंगे, पहले तो कंप्लीट ट्रायंगल को लेंगे। हम लोग लेंगे ए डी सी को, ये वाला ट्रायंगल, और इधर से बी डी सी को ले लेते हैं। तो यहाँ पर हम लिखेंगे in triangle A D C and triangle B D C. अब आप लोग यहाँ देखोगे कि इन दोनों का जो बेस है ना वो सेम है। सेम बेस कौन सा सेम है भैया, तो बी सी नाम का जो बेस है, सॉरी डी सी नाम का, वो दोनों में सेम है। यहाँ देखो ए डी सी में ये वाले ट्रायंगल में और बी डी सी में, ये दोनों का जो बेस है यहाँ पर सेम आ रहा है, तो सेम बेस लिख लेंगे। थोड़ा सा इसको मैं फोकस अच्छे से कर लेता हूँ। और ये दोनों देखो सेम पैरेलल लाइन के बीच में है, क्योंकि हमसे क्वेश्चन में ही कहा गया था कि जो ए बी और डी सी जो लाइन है ना इस ट्रेपीजियम के, वो आपस में पैरेलल हैं। तो यहाँ पर हम लिखेंगे कि बिटवीन सेम पैरेलल, ये दोनों सेम पैरेलल के बीच में है, जो कि पैरेलल हमारा ए बी और डी सी है, तो A B and D C. तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये दोनों का सेम बेस है और पैरेलल भी दोनों सेम पैरेलल लाइन के बीच में है, तो इसका मतलब इन दोनों का जो एरिया होगा वो इक्वल हो जाएगा। So area of A D C is equal to area of B D C. इतना समझ में आ गया, इन दोनों का एरिया इक्वल हो गया। इसको आप लोग ले लो इक्वेशन नंबर वन, या फिर इक्वेशन वन वगैरह मत लो, डायरेक्ट आप लोग क्या करो कि ये वाले ट्रायंगल में से और ये वाले ट्रायंगल में से ये डी ओ सी जो हमारा पार्ट है ना इसको माइनस कर दो दोनों साइड से। तो यहाँ पर हमारा एरिया ऑफ ए डी सी में से माइनस कर देंगे हम लोग एरिया ऑफ डी ओ सी को, और उसी तरीके से इधर भी हमारे पास जो इक्वल के राइट साइड में एरिया ऑफ बी डी सी है, इसमें सॉरी बी सी डी लिख दिया, कोई बात नहीं, B D C B C D एक ही चीज़ है, है ना, उसमें से हम लोग माइनस कर देते हैं डी ओ सी को। ठीक है, दोनों साइड से सेम चीज़ माइनस किया जा सकता है। तो जब ए डी सी में से डी ओ सी माइनस होगा तो देखो क्या बचेगा, ए डी सी ये ट्रायंगल था, उसमें से ये इतना पार्ट हम लोग माइनस कर दे रहे हैं तो बचा क्या, ये वाला पार्ट बचा जिसका नाम ए ओ डी है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे एरिया ऑफ ए ओ डी, इसको माइनस करने के बाद। उसी तरीके से बी बी सी डी में से ये वाले ट्रायंगल में से अगर हम लोग डी ओ सी माइनस करते हैं इस पार्ट को तो क्या बचेगा, ये वाला पार्ट बचेगा। तो इधर हम लोग लिखेंगे एरिया ऑफ बी ओ डी। खत्म खेल हो गया, यही तुमको प्रूव करना था। आ गया हमारा आंसर। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था। कुछ भी इसमें डाउट हो तो पूछिएगा इंस्टाग्राम के थ्रू, उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं।
सो इलेवंथ वाले क्वेश्चन से कहा जा रहा है कि यहाँ पर जो आपको फिगर दिख रहा है 9.27, इसमें ए बी सी डी एक पेंटागन है। देखो ए बी है ना, उसके बाद सी डी और ई, ये आपको एक पांच साइड वाला शेप दिख रहा है, पांच साइड वाले शेप को पेंटागन कहा जाता है। A line through B parallel to A C, यानी कि बी से एक लाइन जो है वो ए सी के पैरेलल जा रहा है। जैसे ए सी एक हमारा ऐसे लाइन है ना, तो इसी का पैरेलल बी से भी एक लाइन जा रहा है यहाँ तक, ठीक है। Meet D C produce at F, और ये क्या हो रहा है कि डी सी को जब हम लोग प्रोड्यूस किए, आगे बढ़ाए, तो वहाँ पर जाकर के मिल रहा है, और किस पॉइंट में मिल रहा है, तो एफ में जाकर के मिल रहा है। तो हमको ये शो करना है कि जो ट्रायंगल ए सी बी है, ए सी बी, ये जो ट्रायंगल आपको दिख रहा है, इसका एरिया ए सी एफ के बराबर है, ए सी एफ ये वाले ट्रायंगल के एरिया के बराबर है। उसके बाद हमसे बोल रहा है कि A E D F, A E D और एफ, यहाँ पर देखो इस तरीके से जो हमारा एक क्या बोलते हैं ट्रेपिज्म की तरह शेप दिख रहा है ना, इसका जो एरिया है वो इक्वल है पूरे पेंटागन का, यानी ए बी सी डी जो हमारा पेंटागन था उसके एरिया के बराबर। तो कैसे प्रूफ करेंगे आइए समझते हैं कॉपी में। तो चलो यहाँ पर समझाने से पहले एक चीज़ जो गलती किया वो सुधार लेता हूँ। ये मेरा बी ओ सी यहाँ पर एक्चुअल में होना चाहिए था, मैंने गलती से बी ओ डी लिख दिया है। जैसे ये देखो हमारा बी ओ सी आ रहा था ना, इसको मैंने डी लिख दिया है, कोई बात नहीं, इतना तो आप लोग समझ ही गए होंगे पहले ही। अब हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। यहाँ पर Question Number 11 को थोड़ा सा इसको मैं ऊपर कर लेता हूँ अच्छे से ताकि आपको क्लियरली दिखे। तो हम लोग क्या बोला हमसे कि जो हमारा ए सी बी है ना, कौन सा ट्रायंगल बोला था Question Number 11 में, ए सी बी बोला था। तो हम लोग लिखेंगे पहले तो इन ट्रायंगल ए सी बी, जो जो ट्रायंगल बोला है उसको ध्यान दो। दूसरा बोला है ए सी एफ को, है ना, एंड ट्रायंगल ए सी एफ। तो अब इन दोनों को ही अपने को जो एरिया है वो इक्वल प्रूव करना है। ए सी बी कहाँ पर बन रहा है, देखो ए सी बी ऐसे बन रहा है, ए सी एफ ऐसे बन रहा है, दोनों में जो बेस है वो सेम है, ध्यान रखो। तो ये दोनों में ए सी सेम बेस आ रहा है। साथ ही साथ हमसे क्वेश्चन में कहा भी गया था कि जो ए सी लाइन है उसी के पैरेलल जो है ना बी से लाइन बनाया गया है, ये जो लाइन है वो ए सी का पैरेलल है, ऐसा क्वेश्चन में साफ साफ कहा गया था, मैंने आपको समझाया भी था अभी। तो हम लोग लिखेंगे इसको कि इनका जो बेस है वो सेम है, तो मैं डायरेक्ट शॉर्टकट में मेरा जो तरीका मैं ऐसे लिखता हूँ, सेम बेस जो कि ए सी है और हमारा बिटवीन सेम पैरेलल, ठीक है, बिटवीन सेम पैरेलल्स। तो कौन कौन से पैरेलल लाइन है, ए सी और बी एफ, ये दोनों पैरेलल लाइन के बीच में ये आ रहा है, तो ए सी एंड बी एफ इस तरीके से आप लोग लिख दो। तो अगर हमारा सेम बेस है और बिटवीन सेम पैरेलल, इसका मतलब इन दोनों का एरिया क्या होगा, इक्वल होगा। तो यहाँ पर हम लिखेंगे so area of A C B is equal to area of A C F. यही हमको यहाँ पर प्रूव करना था पहला वाला में। आ गया आंसर, कितना आसानी से आ गया। तो ये तो फर्स्ट वाला हमारा प्रूव हो गया, ठीक है। अब हम लोग को सेकेंड वाले में प्रूव करना था कि जो हमारा पेंटागन बन रहा है उसका एरिया क्या प्रूव करना है, मैं पहले लिख लेता हूँ ना ताकि आपको समझा सकूँ। ए ई डी एफ ये दिया हुआ है, इसका area A B C D E के बराबर है। तो ए ई डी एफ कहाँ पर बन रहा है वो देखो, ए ई डी एफ इधर ये बड़ा सा ऐसे बन रहा है और A B C D E इधर बन रहा है। हम लोग ध्यान से देखिए तो अभी हमने ए बी सी का, एक सेकेंड बच्चों, ए बी सी का जो एरिया है और ए सी एफ का जो एरिया है वो भी हमने इक्वल प्रूव किया। अगर मैं दोनों में ये वाला पार्ट को प्लस कर दूँ, ये जो छोटा सा ट्रेपिज्म की तरह दिख रहा है ना, जिसका नाम मैं ए ई डी सी रख सकता हूँ, अगर इस वाले पार्ट को मैं इन दोनों में प्लस कर दूँ तो यहाँ से मेरा ये वाला ट्रैप, क्या बोलते हैं, पेंटागन भी मिल जाएगा और जो हमसे ट्रेपिज्म की तरह ए ई डी एफ बोला है वो भी मिल जाएगा। तो बस आपको कुछ नहीं करना है, इन दोनों में बस प्लस कर देना है। ये तो हमारा फर्स्ट पार्ट सॉल्व हुआ है। सेकेंड नंबर डाल करके आप लिखो कि हमारा जो एरिया ऑफ ए सी बी है ये वाला, इसमें हम लोग प्लस कर देंगे ए ई डी सी को, है ना, ए ई डी सी को प्लस कर देते हैं। उसी तरीके से जो हमारा इस साइड में एरिया ऑफ ए सी एफ है उसमें भी प्लस कर देते हैं हम लोग ए ई डी सी को, ठीक है। तो ए ई डी सी इस तरीके से दोनों में अगर प्लस कर दें तो अगर इन दोनों को प्लस करेंगे ए सी बी में अगर इसको प्लस किया हमने तो हमारा A B C D E वाला बन गया, यानी पेंटागन बन जाएगा इसको प्लस करने के बाद। तो यहाँ पर हम लिखेंगे ए बी सी डी ई, ठीक है। और उसी तरीके से यहाँ पर आप लोग एरिया भी लिख सकते हो। और इस साइड में हम लोग जब प्लस करेंगे यानी ए सी एफ में जब हम लोग इसको प्लस करेंगे तो हमारा ए ई डी एफ बन जाएगा, इस तरीके से पूरा कंप्लीट हो जाएगा। तो यहाँ पर लिख दो आप लोग area of A E D F, और यही तो अपने को प्रूव करना था। तो देखा आपने कितनी आसानी से आ रहा है। तो बस आपका बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर रहे, उसके बाद सारे क्वेश्चन जो है बहुत ही आसानी से बनेंगे, भले कितना हो कॉम्प्लिकेटेड उसका डायग्राम हो। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो देखो यहाँ पर ट्वेल्थ वाले क्वेश्चन बोल रहा है कि a villager Itwari has a plot of land of the shape of quadrilateral. एक विलेजर है, गांव का आदमी है जिसका नाम इतवारी है, उसके पास एक क्वाड्रिलेटरल के शेप में प्लॉट है, जमीन है। The gram panchayat of village decide to take over some portion of his plot from one of the corner to construct a health centre. यानी कि उस ग्राम पंचायत में, उस गांव में ग्राम पंचायत होता है जैसे कि आपको पता होगा, है ना, उस गांव में रूलिंग करने के लिए, आराम से वहाँ पर अच्छे से काम करने के लिए, तो वो ग्राम पंचायत जो है वो डिसाइड करता है कि इसका प्लॉट में से एक साइड में, है ना, किसी भी कॉर्नर में से कुछ पार्ट को कट कर लिया जाए, है ना, यूज़ कर लिया जाए उस पार्ट का, उसमें हम लोग बनाएंगे हेल्थ सेंटर, ऐसा ग्राम पंचायत ने कहा। तो इतवारी बोला कि ठीक है भैया, आप लोग कर सकते हो, मेरे ज़मीन को यूज़ कर सकते हो, लेकिन विद द कंडीशन, मेरे पास एक कंडीशन है, he should be given equal amount of land in lieu of his land adjoining his plot so as to form, यानी कि उसको उसने ये कहा कि ठीक है आप मुझसे मेरा प्लॉट एक कॉर्नर में ले लो, लेकिन मुझे दूसरा एक प्लॉट वहीं पर चाहिए जहाँ पर आप ले रहे हो उसी के आसपास आप मुझे, यानी कि मेरे प्लॉट से ही सटा हुआ दूसरा एक और प्लॉट दो, जितना आप मेरा लोगे ना ज़मीन उतना ही एरिया होना चाहिए उस ज़मीन का भी जो आप मुझे दोगे वापस, ठीक है। और उसमें एक और कंडीशन था, so plot as to form a triangular plot, और मेरा जो प्लॉट हो वो ट्रायंगल के शेप में बन जाए। तो हमको यही एक्सप्लेन करना है कि ये जो एक प्रपोजल है यहाँ पर, है ना, जो ग्राम पंचायत और इसके बीच में जो डिस्कशन हो रहा है, इसको कैसे इंप्लीमेंट किया जा सकता है। तो आइए सबसे पहले इसको डायग्राम के थ्रू आराम से समझते हैं। मेन इसका डायग्राम रहेगा, अगर वो आपने समझ लिया तो पूरा क्वेश्चन आसान हो जाएगा। तो देखो मान लो कुछ इस तरीके से क्वाड्रिलेटरल एक प्लॉट होगा उसके पास, है ना। हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले इस बी डी को ज्वाइन करेंगे इस तरीके से। ये जो हमारा लाइन है बी डी, ये हमने ऐसे ज्वाइन किया। उसके बाद इसी लाइन के पैरेलल में एक दूसरा लाइन बनाएंगे जो कि डी ई से आगे निकलेगा, यानी कि जो सी डी लाइन है ना, इससे आगे एक हम लोग इसको थोड़ा सा बढ़ाएंगे और इसी के पैरेलल, जैसे ये हमारा आया है ना जिस सीधाई में, उसी सीधाई में हम लोग ए से एक लाइन निकाल करके इस लाइन को मिलाएंगे इस तरीके से, ठीक है।
<clears throat> तो यहाँ पर हमारा ये जो पॉइंट मिला है, इस पॉइंट का नाम दे दो आप लोग ई, क्योंकि ए बी सी डी हो चुका है। हमने क्या किया कि बी डी को ज्वाइन किया और बी डी के ही पैरेलल में हमने ए ई लैम का एक लाइन बनाया। तो यहाँ पर आप लोग लिख भी दोगे कि B D is parallel to A E, ठीक है। बाकी जो जो चीज़ें मैंने यहाँ पर कंस्ट्रक्शन किया है वो भी आप वहाँ पर जरूर लिखना एग्जाम में जब लिखोगे कि तो कि ज्वाइन किया हमने B D then draw parallel A E to B D, इस टाइप से। फिर मैं डायरेक्ट शॉर्टकट में ऐसे लिखा हूँ, आप लोग थोड़ा सा स्टेटमेंट बना करके भी लिख सकते हो कि आपने क्या क्या चीज़ वहाँ पर कंस्ट्रक्ट की है। देन आपको क्या करना है, एक और लाइन यहाँ पे ड्रॉ करना है। आप इस ई से लेकर के बी को मिला दो, ठीक है, उससे देखो बहुत अच्छा फायदा होगा भी आपका। आप ई से लेकर के बी को जब ऐसे मिलाओगे <clears throat> तो मान लो कि अब यहाँ पर जो हमारे पास Triangles बने हुए हैं ना, इसमें से एक पार्ट जो है वो इतवारी का, देखो ये वाला जो प्लॉट था ए बी सी डी वो तो इतवारी का था, है ना, उसमें से एक कॉर्नर वाला ये वाला प्लॉट उन्होंने ले लिया, ग्राम पंचायत ने ले लिया। अब उसको क्या करना है, एक ट्रायंगल के शेप में प्लॉट देना है। तो इधर अगर वो प्लॉट देते हैं ये वाला पार्ट को, तो हमारा जो ये जो ट्रायंगल का शेप बन जाएगा ना आराम से। तो हमें यही प्रूव करना है कि इसका और इसका जो एरिया है ये आपस में इक्वल है, ताकि हमारा ये वाला प्लॉट जो है ग्राम पंचायत ले ले और इधर वाला प्लॉट को दे दे इतवारी को, ताकि ई सी बी नाम का एक ट्रायंगुलर प्लॉट उसके पास हो जाए और जितना इधर लिया था उतना इधर उसको मिलना भी चाहिए। तो अब कैसे प्रूव करेंगे, तो हम लोग यहाँ पर थोड़ा सा बड़ा वाला ट्रायंगल लेंगे। जैसे मान लो ये जो इंटरसेक्टिंग पॉइंट है इसका नाम ओ रख दो आप लोग, ताकि हम लोग ये छोटा छोटा ट्रायंगल कुछ नाम रख सकें। तो हम लोग यहाँ ध्यान दें तो हमारा ए डी बी नाम का जो ट्रायंगल है और दूसरा ट्रायंगल कौन सा हमारे पास ये वाला ई डी बी, ये दोनों ट्रायंगल का अगर अपन यूज़ करें in triangle A D B and triangle E D B, ठीक है, इन दोनों ट्रायंगल में अगर आप ध्यान से देखो ए डी बी में और ई डी बी में, तो उनका जो बेस है वो सेम है। बेस कौन सा है, बी डी है, तो यहाँ पर आप लिखोगे सेम बेस, ठीक है, सेम बेस है जो कि है बी डी। साथ ही साथ ये दोनों जो है सेम पैरेलल लाइन के बीच में आ रहे हैं, क्योंकि हमने ए ई को और बी डी को पैरेलल बनाया है, तो ये जो हमारे ट्रायंगल हैं ये दोनों इन्हीं पैरेलल लाइन के बीच में आ रहे हैं ना, तो सेम पैरेलल के बीच में भी आ रहे हैं। तो यहाँ पर आप लोग वो भी चीज़ लिख दोगे कि बिटवीन सेम सेम पैरेलल्स, ठीक है। और कौन कौन से पैरेलल लाइन है वो भी बता दो। तो एक का ऊपर वाले का लाइन का नाम ए ई है और नीचे वाला जो हमारा है बी डी है, तो ए ई और बी डी के बीच में आ रहे हैं। तो इसीलिए जो हमारा एरिया होगा, एरिया ऑफ ए डी बी, वो क्या होगा, इक्वल हो जाएगा एरिया ऑफ ई डी बी के। ओके, इतना समझ में आ गया। लेकिन हमको बड़ा वाला तो लेना नहीं था, हमको ए डी बी से मतलब नहीं है, हमको छोटे छोटे ट्रायंगल से मतलब है ना। तो हम लोग क्या करेंगे कि देखते हैं कि इन दोनों जो हमारा एरिया जो आपस में इक्वल हुआ है उसमें ही तो हमारा ओ बी डी आ रहा है, ये वाला जो पार्ट है इन दोनों में आ रहा है, तो हम लोग दोनों में से ओ बी डी को माइनस कर देंगे। तो यहाँ पर आप लोग सब्ट्रैक्ट कर दो, area of A D, A D B में से माइनस करो ओ बी डी, ठीक है, ओ बी डी। उसी तरीके से इधर भी जो हमारे पास area of E D B है उसमें से भी ओ बी डी को माइनस करो। तो अगर ये वाला पार्ट माइनस करोगे आप इस पूरे ट्रायंगल से, जिसका नाम हमारा, अ, ए बी डी था, ये जो हमारा पूरा कंप्लीट ट्रायंगल है उसमें से अगर ये पार्ट माइनस करो तो क्या आ जाएगा, ए ओ बी आ जाएगा। तो यहाँ पर हम लिखेंगे कि area of triangle ए ओ बी जो होगा वो इक्वल हो जाएगा ई डी बी में से ओ बी डी माइनस करके क्या मिलेगा, तो देखो ई डी बी ये ट्रायंगल है, इसमें से हम लोग अगर ये पार्ट माइनस करेंगे तो ये लो बचेगा जिसका नाम हमारा ई ओ डी हो जाएगा। तो यहाँ पर लिखो आप लोग एरिया ऑफ ई ओ डी। तो बस यही हम लोग को यहाँ पर प्रूव करना था। अब यहाँ पर क्या होगा कि अगर ग्राम पंचायत वाले उससे ए ओ बी ले लेते हैं, ये वाला पार्ट को अगर वो ले लेते हैं ग्राम पंचायत, और ये पार्ट अगर उसको दे देते हैं नया ला करके, ये वाला कुछ नहीं है ना, ये बस हमने इसीलिए कंस्ट्रक्ट किया था ताकि हमारा क्वेश्चन आसानी सॉल्व हो सके, ये बस समझ लो हेल्पिंग हैंड है और कुछ नहीं, इसका यूज़ नहीं है यहाँ पर कुछ भी, बस हमने कंस्ट्रक्ट किया था। अब दिमाग से ये देखो कि हमारा ए बी सी डी जो था यही प्लॉट था इतवारी का, इसमें से ए ओ बी नाम का प्लॉट उन्होंने ले लिया ग्राम पंचायत ने, इसमें हम लोग हेल्थ सेंटर बनाएंगे, और नीचे साइड में ई ओ डी नाम का ये वाला जो प्लॉट है ट्रायंगल शेप में, ये उन्होंने उसको वापस किया है, और इसको वापस करने से उसका जो प्लॉट है वो देखो ट्रायंगल के शेप में आ गया, जैसे क्वेश्चन में लास्ट में कहा भी गया था कि उसका प्लॉट जो है ट्रायंगुलर शेप में बनना चाहिए, तो बन गया। तो इस तरीके से आपको इस क्वेश्चन सॉल्व करना था। आई होप आपको समझ में आ गया हो। प्रूफ तो ऐसे नहीं हो रहा है, इसको प्रूफ वगैरह नहीं करना था, यहाँ सॉल्व करना था। तो यहाँ पर आंसर लिख सकते हो आप लोग। चलिए अब हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में, जहाँ पर जो आगे क्वेश्चन हैं उन्हें मैं आपको इसी तरीके से सिंपल मेथड में समझा दूंगा। Thank you for watching.